Hello friends, welcome to my YouTube channel GK by Umang. Friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं सभी लोग फिट एंड फाइन होंगे और आपकी जो स्टडी वगैरह है वो बढ़िया से चल रही होगी। चलिए फ्रेंड्स, राज्य दर्शन की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम गुजरात राज्य के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। किस राज्य के बारे में फ्रेंड्स? गुजरात राज्य के बारे में। तो फ्रेंड्स आ जाइए सभी लोग, आप सभी लोगों का स्वागत है कहाँ पर? गुजरात के अंदर। फ्रेंड्स कहाँ पर? गुजरात के अंदर आप सभी लोगों का स्वागत है। फ्रेंड्स ये है गुजरात। कौन सा राज्य है फ्रेंड्स? गुजरात। आप सभी लोगों का गुजरात के अंदर स्वागत। चलिए फ्रेंड्स लोकेशन देख लेते हैं फटाफट। ये देखिए, ये है गुजरात की लोकेशन। बॉर्डर किस किस के साथ शेयर करता है? तो फ्रेंड्स ये बॉर्डर सबसे पहले राजस्थान के साथ शेयर करता है। किसके साथ फ्रेंड? राजस्थान के साथ शेयर करता है। दूसरा फ्रेंड्स ये मध्य प्रदेश के साथ शेयर करता है। किसके साथ? मध्य प्रदेश के साथ। और तीसरा फ्रेंड्स ये महाराष्ट्र के साथ बॉर्डर शेयर करता है। कहाँ? महाराष्ट्र के साथ अपनी बॉर्डर शेयर करता है। और फ्रेंड्स अगर आपसे पूछ ले सबसे लंबी कोस्टल लाइन किसकी है या तटीय रेखा, तो फ्रेंड्स वो गुजरात की है। ये देखिए यहाँ से ऐसा ऐसा ये यहाँ तक फैली हुई है गुजरात की कोस्टल लाइन। सबसे बड़ी किसकी तटीय रेखा है? तो फ्रेंड्स वो है गुजरात राज्य की तटीय रेखा। चलिए फ्रेंड्स गुजरात के बारे में पढ़ते हैं। कैपिटल क्या है? गांधीनगर। फ्रेंड्स जो मुख्यमंत्री हैं वो कौन है? विजय रूपानी। गवर्नर यानी राज्यपाल कौन है? आचार्य देवव्रत। कौन है? आचार्य देवव्रत। फ्रेंड लोकसभा की सीट्स कितनी? छब्बीस आती हैं। और राज्यसभा की सीट्स कितनी? ग्यारह आती हैं। कितनी फ्रेंड्स? ग्यारह आती हैं। विधानसभा की एक सौ बयासी सीट्स आती हैं। ज़िले कितने? तैंतीस ज़िले हैं फ्रेंड्स। कहाँ तैंतीस ज़िले हैं? गुजरात के अंदर कितने? तैंतीस ज़िले हैं। फ्रेंड्स अगर आपसे पूछ ले इसका इस्टेब्लिशमेंट या निर्माण कब हुआ था, तो फ्रेंड्स वो हुआ था एक मई उन्नीस सौ साठ को। कब हुआ था? एक मई उन्नीस सौ साठ को। बॉर्डर मैंने अभी बताया, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान के साथ ये अपना बॉर्डर शेयर करता है। फ्रेंड्स अगर आपसे पूछ ले कि किससे अलग होकर गुजरात नया राज्य बना था, तो फ्रेंड्स वो बना था महाराष्ट्र से अलग होके एक नया राज्य बना है। पहले फ्रेंड्स पहले क्या था? पहले बॉम्बे था। क्या था? बॉम्बे। क्या था फ्रेंड्स? बॉम्बे। बॉम्बे दो अलग अलग हिस्सों में बांट दिया गया। कौन कौन से हिस्सों में बांट दिया गया था फ्रेंड्स? दो अलग अलग हिस्सों में। एक तो हो गया गुजरात और दूसरा फ्रेंड्स जो हुआ वो हुआ महाराष्ट्र। कौन? महाराष्ट्र। चलिए फ्रेंड्स इसी के साथ आगे चलते हैं। फ्रेंड्स अगर बात कर लें स्टेट एनिमल की या राजकीय पशु की, तो वो है एशियाटिक शेर या एशियन लॉयन जिसको अपन बोलते हैं। ये जैसा कि आपको इस पिक्चर में दिख रहा है, एशिया के जो शेर हैं उसके लिए कौन सा नेशनल पार्क फेमस है? तो फ्रेंड्स याद रखना उसके लिए गिर नेशनल पार्क फेमस है। चलिए फ्रेंड्स इसी के साथ आगे चलते हैं। फ्रेंड्स ये देखिए, ये है राष्ट्रीय सॉरी राजकीय पक्षी। कौन है फ्रेंड्स? ये ग्रेटर फ्लेमिंगो। कौन है? ग्रेटर फ्लेमिंगो। ये कहाँ का राजकीय पक्षी है? फ्रेंड्स ये गुजरात का राजकीय पक्षी है या स्टेट बर्ड गुजरात का कौन सा है? ग्रेटर फ्लेमिंगो। फ्रेंड्स अगर अपन स्टेट फ्लावर की बात कर लें तो वो ये सभी लोगों ने आपने देखा होगा मैरीगोल्ड या जिसे गेंदे का फूल भी अपन कहते हैं। चलिए फ्रेंड्स इसी के साथ देख लेते हैं राष्ट्र राजकीय फूड कौन सा है या राजकीय भोजन, तो वो है फ्रेंड्स ढोकला। कौन सा है? ढोकला। आप सभी लोगों ने खाया होगा फ्रेंड्स ढोकला, ये गुजरात का फ्रेंड स्टेट फूड है। कौन सा है? ढोकला। फ्रेंड्स ये देखिए, ये जो आपको इस पिक्चर में दिख रहे हैं कौन है? फ्रेंड्स ये है मुख्यमंत्री विजय रूपानी। कौन है? मुख्यमंत्री विजय रूपानी। चलिए फ्रेंड्स इसी के साथ आगे चलते हैं। फ्रेंड्स आपको जो इस पिक्चर में दिख रहा है ये कौन है? फ्रेंड्स ये हैं आचार्य देवव्रत। कौन है? आचार्य देवव्रत। और ये आचार्य देवव्रत कौन है? राज्यपाल हैं। फ्रेंड्स कहाँ के राज्यपाल हैं? तो फ्रेंड्स ये गुजरात के राज्यपाल हैं। कौन है? आचार्य देवव्रत। कौन है? आचार्य देवव्रत। चलिए फ्रेंड्स इसी के साथ आगे बात कर लेते हैं भारत की आन बान शान। अगर फ्रेंड्स अपन गुजरात के बारे में पढ़ रहे हैं और इनका जिक्र ना हो तो फ्रेंड्स पढ़ना ही बेकार है। फ्रेंड्स ये हैं Sardar Vallabh Bhai Patel, iron man of India. Friends Sardar Vallabh Bhai Patel को सरदार की जो उपाधि है वो कब मिली थी? तो फ्रेंड्स वो बारडोली सत्याग्रह के अंदर मिली थी। कब? बारडोली सत्याग्रह के अंदर इनको सरदार की उपाधि मिली थी। फ्रेंड्स ये इनको लोह पुरुष या आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंड्स इनकी कौन सी पॉलिसी थी? तो फ्रेंड्स याद रखना इनकी कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी थी। फ्रेंड्स कौन सी थी? Carrot and stick policy. पहले तो ये क्या है, पहले तो ये प्यार से बुलाते थे और फिर उनको डंडे लगाते थे। तो फ्रेंड्स इनकी पॉलिसी थी कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी। चलिए फ्रेंड्स इसी के साथ आगे देखते हैं। फ्रेंड्स देसी रियासतों का एकीकरण किसने किया? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने देसी रियासतों का एकीकरण किया। फ्रेंड्स इनको भारत रत्न कब मिला? तो फ्रेंड्स इनको भारत रत्न मिला 1991 में। कब मिला? फ्रेंड 1991 में भारत रत्न मिला किसको? सरदार वल्लभ भाई पटेल को। भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स भारत का बिस्मार्क सरदार वल्लभ भाई पटेल को ही कहा जाता है। किसको कहा जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत का बिस्मार्क कहा जाता है। फ्रेंड्स इनका जन्म हुआ था इकतीस अक्टूबर को, इसीलिए फ्रेंड्स इकतीस अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाते हैं? तो फ्रेंड्स इन्हीं की याद में फ्रेंड्स इकतीस अक्टूबर को एकता दिवस मनाया जाता है। यूनिटी डे कब मनाया जाता है? इकतीस अक्टूबर को। फ्रेंड्स 1931 में कराची अधिवेशन हुआ। कब हुआ? 1931 में। तब इसकी अध्यक्षता किसने की? तो फ्रेंड्स इसकी अध्यक्षता की सरदार वल्लभ भाई पटेल ने।
फ्रेंड्स याद रखना, भारत के पहले गृह मंत्री कौन है? फ्रेंड्स वो हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल। भारत के पहले गृह मंत्री या होम मिनिस्टर कौन है? वो हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल। और फ्रेंड्स भारत के पहले उप प्रधानमंत्री या vice prime minister of India वो कौन है? तो फ्रेंड्स वो भी सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं। कौन है? सरदार वल्लभ भाई पटेल। फ्रेंड्स आपको पता होगा मोटेरा स्टेडियम के बारे में। फ्रेंड्स ये कहाँ है? फ्रेंड्स ये है गुजरात के अहमदाबाद में। कहाँ है? गुजरात के अहमदाबाद में मोटेरा स्टेडियम, जिसका नाम बदल के सरदार वल्लभ भाई पटेल स्टेडियम कर दिया गया था। और फ्रेंड्स अभी इसका नाम क्या है? अभी इसका नाम फिर बदल के नरेंद्र मोदी स्टेडियम कर दिया गया। क्या? नरेंद्र मोदी स्टेडियम कर दिया गया है। कौन सा स्टेडियम? मोटेरा स्टेडियम है। पहले इसका नाम सरदार वल्लभ भाई पटेल हुआ, फिर इस फ्रेंड्स इसका नाम बदल के नरेंद्र मोदी स्टेडियम कर दिया गया है। कौन सा स्टेडियम है? मोटेरा स्टेडियम। चलिए फ्रेंड्स देखिए स्टैचू ऑफ यूनिटी किसकी याद में बनाई गई? तो friends statue of unity iron man of India Sardar Vallabh Bhai Patel की याद में मनाई गई। चलिए फ्रेंड्स अब स्टैचू ऑफ यूनिटी के बारे में जानते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये जो आपको पिक्चर में दिख रही है ये है स्टैचू ऑफ यूनिटी। कहाँ पर है? ये गुजरात के अंदर है। किस नदी के तट पर है? तो फ्रेंड नर्मदा नदी के तट पर है। इसकी अगर आपसे पूछ लेता है इसकी हाइट कितनी है, तो फ्रेंड्स ये कितनी ऊंची प्रतिमा है? तो फ्रेंड्स ये है एक सौ बयासी मीटर ऊंची। कितनी? एक सौ बयासी मीटर ऊंची और विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा है। कहाँ पर? गुजरात के अंदर। चलिए फ्रेंड्स आगे देख लेते हैं स्टैचू ऑफ यूनिटी के बारे में। तो फ्रेंड्स स्टैचू ऑफ यूनिटी अभी मैंने बताया कहाँ फ्रेंड्स, ये गुजरात के अंदर है। किसकी स्टैचू है? Sardar Vallabh Bhai Patel, iron man of India की स्टैचू है। इसका इनाग्रेशन कब हुआ था फ्रेंड्स? तो जाहिर सी बात है इनके बर्थडे पर ही इसका इनाग्रेशन हुआ होगा। तो इनका बर्थडे कब है? इकतीस अक्टूबर। तो फ्रेंड्स इसका इनाग्रेशन हुआ इकतीस अक्टूबर को। फ्रेंड्स हाइट पूछ ले आपसे तो हाइट एक सौ बयासी सेंटीमीटर सॉरी मीटर है। फ्रेंड्स इसके अगर वास्तुकार पूछ लें तो फ्रेंड्स वो हैं राम सुतार। कौन है? राम सुतार। किस नदी के तट पर है? नर्मदा नदी के तट पर है। किस नदी के? नर्मदा नदी के तट पर है। किस आइलैंड पर है या किस द्वीप पर है? तो साधु बेट आइलैंड या साधु ले साधु बेट द्वीप पर स्थित है। एक और कहाँ? केवड़िया के अंदर। फ्रेंड्स अगर आपसे पूछ ले कि केवड़िया क्या अभी करंट में चल रहा है, तो फ्रेंड्स बिल्कुल केवड़िया अभी करंट के अंदर चल रहा है, क्योंकि फ्रेंड्स भारत की पहली फर्स्ट इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी कौन सी बन गई है? केवड़िया। कौन सी? केवड़िया, जहां इलेक्ट्रिक व्हीकल पूर्ण रूप से लागू हो चुके हैं केवड़िया के अंदर। चलिए फ्रेंड्स इसी के साथ आगे देख लेते हैं। फ्रेंड्स ये देखिए।
ये कौन है फ्रेंड्स? इनको कौन नहीं जानता फ्रेंड्स? ये हैं father of nation Mahatma Gandhi. कौन? महात्मा गांधी जी हैं फ्रेंड्स, महात्मा गांधी जी। महात्मा गांधी जी का जन्म कब हुआ था? तो फ्रेंड्स सभी लोगों को पता है महात्मा गांधी जी का जन्म कब हुआ था? 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में हुआ था। कब हुआ था? 2 अक्टूबर 1869 में। कब? 2 अक्टूबर 1869 में। कहाँ हुआ था? पोरबंदर, गुजरात के अंदर हुआ था। फादर ऑफ नेशन कौन है फ्रेंड्स? वो है महात्मा गांधी जी। चलिए फ्रेंड्स इसी के साथ आगे चलते हैं, आगे देख लेते हैं। फ्रेंड्स आपसे पूछता है कि महात्मा गांधी जी के द्वारा चलाए गए अभियान को क्रम से लिखिए। तो फ्रेंड्स याद रखना फ्रेंड्स अठारह सौ चौरानवे या एटीन सिक्स नाइन्टी फोर में नेटल कांग्रेस की स्थापना की। फ्रेंड्स कहाँ? साउथ अफ्रीका में। कब की? अठारह सौ चौरानवे में नेटल कांग्रेस की स्थापना साउथ अफ्रीका के अंदर की। फिर उसके बाद 1915 में भारत लौटे। कब लौटे? 1915 के अंदर। फिर फ्रेंड्स 1917 में चंपारण मूवमेंट चलाया। किसने? महात्मा गांधी ने। कब चलाया? 1917 में। कौन सा? चंपारण मूवमेंट चलाया। उसके बाद फ्रेंड्स 1920 में नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट चलाया। सविनय अवज्ञा आंदोलन कब चलाया? Non cooperation, non cooperative movement तो फ्रेंड 1920 में चलाया। उसके बाद सिविल डिसोबीडिएंट कब चलाया friends? Sorry friends, non cooperation movement जो है ना, इसको बोलते हैं असहयोग आंदो असहयोग आंदोलन। और जो सिविल डिसोबीडिएंट है इसको बोलते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन कब बनाया? 1930 में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट चलाया। और फ्रेंड्स असहयोग और या नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट कब चलाया? तो 1920 में चलाया। फिर उसके बाद 1932 में पूना पैक्ट, याद रखना फ्रेंड्स कब? 1932 में पूना पैक्ट। और 1942 में क्वाइट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ? 1942 में। फिर फ्रेंड्स 1948 में नाथूराम गोडसे के द्वारा महात्मा गांधी जी की हत्या कर दी गई। चलिए फ्रेंड्स अब इनके बारे में जान लेते हैं। फ्रेंड्स ये कौन है? ये जो आपको इस पिक्चर में दिख रहे हैं फ्रेंड्स, ये हैं स्वामी दयानंद सरस्वती। कौन है फ्रेंड्स? स्वामी दयानंद सरस्वती। वेदों की ओर लौटो किसने कहा था? स्वामी दयानंद सरस्वती ने। आर्य समाज की स्थापना फ्रेंड्स पूछता है, आर्य समाज की स्थापना किसने थी? कि तो फ्रेंड्स वो की स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की। वेदों की ओर लौटो स्वामी दयानंद सरस्वती। और फ्रेंड्स सत्यार्थ प्रकाश किसकी पुस्तक है? तो फ्रेंड्स ये है स्वामी विवेकानंद की, सॉरी स्वामी दयानंद सरस्वती की पुस्तक है सत्यार्थ प्रकाश। चलिए फ्रेंड्स इसी के साथ आगे चलते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इनको कौन नहीं जानता फ्रेंड्स, ये कौन है?
ये जो फ्रेंड्स आपको दिख रहे हैं परेश रावल बाबू भैया। बाबू भैया को कौन नहीं जानता फ्रेंड्स। बाबू भैया चेयरमैन बनाए गए हैं कहाँ के? नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के चेयरमैन कौन बनाए गए हैं फ्रेंड्स? वो बनाए गए हैं परेश रावल। कौन फ्रेंड्स? परेश रावल बाबू भैया को क्या बनाया गया है? नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का चेयरमैन बनाया गया है। चलिए फ्रेंड्स इसी के साथ आगे चलते हैं। फ्रेंड्स ये देखिए ये कौन है? ये जो आपको इस पिक्चर में जो दिख रहे हैं फ्रेंड्स ये कौन है? फ्रेंड्स ये आपको पिक्चर में दिख रहे हैं, ये है फ्रेंड्स विक्रम साराभाई। कौन है? विक्रम साराभाई। चलिए फ्रेंड्स इनके बारे में पढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स विक्रम साराभाई जो मैंने अभी आपको पिक्चर में दिखाया फ्रेंड्स, इनको father of space science, friends अंतरिक्ष विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? Father of space science friends ये हैं विक्रम साराभाई। फ्रेंड्स विक्रम साराभाई, इन्हीं की याद में विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर बनाया गया है। फ्रेंड्स ये कहाँ? तिरुवनंतपुरम में बनाया गया है। कहाँ? केरल के तिरुवनंतपुरम में विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर बनाया गया है। किसकी याद में? विक्रम साराभाई की याद में बनाया गया है। फ्रेंड्स ये इसरो के पहले चेयरमैन थे, first chairman of ISRO. ISRO friends अगर इसरो की बात करें तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। और फ्रेंड्स अगर बात करें इनके अभी हाल में कौन से चेयरमैन हैं, तो अभी हाल में है डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। कौन? डॉक्टर जी सतीश रेड्डी अभी हाल में चेयरमैन है। फ्रेंड्स फर्स्ट चेयरमैन कौन थे? वो थे विक्रम साराभाई। फ्रेंड्स आपको चंद्रयान टू तो याद ही होगा। तो फ्रेंड्स जो उसका लैंडर था उसका नाम क्या था? विक्रम। और किन के नाम पर? विक्रम साराभाई के नाम पर उसका लैंडर का नाम था विक्रम। और अगर आपसे पूछ ले रोवर का नाम, तो रोवर का नाम था प्रज्ञान। कौन? प्रज्ञान। और लैंडर का विक्रम। चलिए फ्रेंड्स इसी के साथ हम आगे चलते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स ये कौन है? ये है फ्रेंड्स मोरारजी देसाई। कौन है? मोरारजी देसाई। सर्वाधिक बजट प्रस्तुत करने वाले कौन है? मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई ने दस बार सार्वजनिक सार्वजनिक सॉरी सर्वाधिक बजट प्रस्तुत किया। दस बार किसने किया? मोरारजी देसाई में। फ्रेंड्स याद रखना, पहली पहले गैंग गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन थे? मोरारजी देसाई। कब बने थे? 1977 के अंदर बने थे। पहले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री भारत के 1977 में मोरारजी देसाई। चलिए फ्रेंड्स इसी के साथ आगे चलते हैं। फ्रेंड्स अगर पूछ ले इनका समाधि स्थल कहाँ है, तो इनका समाधि स्थल है अभय घाट। किसका फ्रेंड्स? मोरारजी देसाई का जो समाधि स्थल है वो किस कहाँ है? अभय घाट के अंदर है।
फ्रेंड्स जो आपको इस पिक्चर में दिख रहे हैं फ्रेंड्स ये कौन है? फ्रेंड्स ये हैं जमशेदजी टाटा। कौन है? जमशेदजी टाटा, जिनका हमने नमक खाया है। फ्रेंड्स क्या नमक खाया है? टाटा नमक, जिसका हमने नमक खाया है वो हैं जमशेदजी टाटा। फ्रेंड्स ये कौन है? ये father of Indian industries, Indian industries या भारतीय उद्योग के जनक कौन है? फ्रेंड्स वो हैं जमशेदजी टाटा। और फ्रेंड्स टाटा इंडस्ट्रियल के जनक कौन है? वो भी हैं जमशेदजी टाटा। चलिए फ्रेंड्स इसी के साथ आगे चलते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये आप सभी लोगों का द्वारका नगरी में स्वागत है। कहाँ फ्रेंड्स? द्वारिका नगरी। द्वारका कहाँ है फ्रेंड्स? ये गुजरात के अंदर है। और फ्रेंड्स यहाँ पर कौन से भगवान की पूजा होती है पूछ लिया आपसे, तो फ्रेंड्स यहाँ श्री कृष्ण भगवान की पूजा होती है। किसकी? श्री कृष्ण भगवान की। कहाँ पर? द्वारिका में। और फ्रेंड द्वारिका कहाँ है? गुजरात के अंदर। चलिए फ्रेंड्स इसी के साथ आगे चलते हैं। फ्रेंड्स ये देखिए, ये है सोमनाथ टेम्पल। कौन सा? सोमनाथ का मंदिर। फ्रेंड्स ये कहाँ है? ये भी गुजरात के अंदर है। फ्रेंड्स अगर आपसे पूछ ले कि सोमनाथ मंदिर को सबसे ज़्यादा क्षति या सबसे ज़्यादा नुकसान किसने पहुंचाया, तो फ्रेंड्स वो था महमूद गजनवी। फ्रेंड्स कौन? महमूद गजनवी। 1025 में इसने सोमनाथ मंदिर को लूटा था। फ्रेंड्स फिर आपसे पूछता है कि इसका दोबारा से इनॉग्रेशन कब हुआ और किसने करवाया, तो फ्रेंड्स इसका दोबारा से इनॉग्रेशन सरदार वल्लभ भाई पटेल ने करवाया। किसने करवाया? सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा इसका दोबारा से इनॉग्रेशन करवाया गया। और फ्रेंड्स आपसे एक क्वेश्चन ये भी पूछता है कि अभी हाल ही में जो सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट है इसके अध्यक्ष कौन है, तो फ्रेंड्स इसके अध्यक्ष अभी हाल ही में कौन बनाए गए हैं? नरेंद्र मोदी। कौन फ्रेंड्स? नरेंद्र मोदी को बनाया गया है। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, इनको बनाया गया है सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट का अध्यक्ष। चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं। फ्रेंड्स ये जो आपको इस पिक्चर में दिख रहा है ये क्या है? ये है फ्रेंड्स रानी की बाब। क्या है? रानी की बाब। कहाँ है? गुजरात के अंदर। फ्रेंड्स किसने बनवाया था? भीमदेव सेकंड ने बनवाया था। और फ्रेंड्स जो भीमदेव सेकंड है वो किस वंश से थे? तो वो सोलंकी वंश से थे। किस वंश से थे? सोलंकी वंश से थे। फ्रेंड्स ये क्या है? रानी की बाब है। कहाँ पर? ये फ्रेंड्स ये है गुजरात के अंदर। और फ्रेंड्स आपको अब लग रहा होगा कि ये किस नोट पर स्थित है या किस नोट पर ये छपा हुआ है, तो फ्रेंड्स याद रखना जो सौ रुपये का नया नोट है उसके ऊपर ये छपा हुआ है। ये कहाँ है फ्रेंड्स? ये है, देखिए ये जो आपको दिख रहा है इस पिक्चर में, ये सौ रुपये का नया नोट है। फ्रेंड्स इसके ऊपर रानी की बाब की तस्वीर लगी हुई है। फ्रेंड्स किस पर? सौ रुपये के नोट पर रानी की बाब की तस्वीर लगी हुई है। फ्रेंड्स पूछ ले रानी की बाब गुजरात में कहाँ है, तो गुजरात में फ्रेंड्स पाटन के अंदर है। कहाँ? पाटन एक जगह है जिसके अंदर रानी की बाब बनी हुई है। रानी की बाब को किसने बनवाया? भीमदेव सेकंड ने बनवाया। कब बनवा फ्रेंड्स भीमदेव सेकंड किस वंश के थे? तो फ्रेंड्स भीमदेव सेकंड सोलंकी वंश के थे। चलिए फ्रेंड्स इसी के साथ आगे चलते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर हम अपनी वीडियो समाप्त करते हैं। अगर फ्रेंड्स वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। धन्यवाद फ्रेंड्स।